हेलो दोस्तों, नमस्ते। स्वागत है आप सबका अपने चैनल Khushu Beauty Care में। सो दोस्तों, अगर आप भी इस मानसून सीजन अपने बढ़ते Hairfall से बहुत ज़्यादा परेशान हो चुके हैं और आपने बहुत कुछ ट्राई कर लिया है, लेकिन फिर भी बालों का टूटना झड़ना बिल्कुल भी बंद नहीं हो रहा है और बालों की ग्रोथ बिल्कुल रुक सी गई है, तो ऐसे में आप ये आज की इस पावरफुल रेमेडी को ज़रूर ट्राई करें, इसे ज़रूर यूज़ करें, जिसे मैं खुद यूज़ की हूँ, ट्राई की हूँ और देन आप लोगों के साथ शेयर की हूँ। आप देख सकते हैं मेरा जो Hairfall है बिल्कुल भी नहीं हो रहा है। मैं आप लोगों के सामने कॉम्ब कर रही हूँ, एक भी बाल नहीं गिर रहे हैं इस वक्त, जब से मैं इस हेयर ऑयल को लगाना स्टार्ट की हूँ। तो इसे बनाने के लिए आपको लेना है एलोवेरा के दो लीफ लेने हैं और जिसे आपको अच्छे से क्लीन कर लेना है, इसका येलो वाला टॉक्सिन रिमूव कर लेना है और इसके साइड वाले पार्ट को निकाल के आपको इसे छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लेना है। देन आपको ज़रूरत पड़ेगी एक कैरियर ऑयल की, जहाँ यहाँ पे आप मस्टर्ड ऑयल भी ले सकते हैं, कोकोनट ऑयल भी ले सकते हैं। आपके पास अगर तिल का तेल है, सेसमे ऑयल, तो वो भी ले सकते हैं। लगभग 50 एम एल मैं कोकोनट ऑयल ले रही हूँ और एक पैन में इसे ऐड करूँगी और साथ ही इसमें जो एलोवेरा हम लोग कट करके रखे हैं छोटे-छोटे पीसेस में, वो भी ऐड करेंगे। दोस्तों, एलोवेरा और करी लीव्स हमारे बालों के लिए किसी डॉक्टर से कम नहीं है, किसी मेडिसिन से कम नहीं है। इन दोनों में इतनी ज़्यादा गुड प्रॉपर्टीज़ है और इतनी ज़्यादा ताकत है कि ये दोनों ही इंग्रेडिएंट आपके Hairfall को रोक सकते हैं। और इस ऑयल को बनाने का पूरा प्रोसेस आप ज़रूर देखिएगा। और आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। सो दोस्तों, मैं जितनी क्वांटिटी में एलोवेरा ली थी उतना ही करी लीव्स भी ली थी, दोनों सेम क्वांटिटी में लेके इस पैन में मैं ऐड करती हूँ ऑयल में। और साथ ही इसमें मैं, मैं मिक्स की हूँ वन स्पून फेनुग्रीक सीड, जिसे मैं अच्छे से पीस के घर पे रख ली हूँ और जब भी मुझे यूज करना होता है मैं यूज करती हूँ, तो फिर वो मैं इसमें ऐड की हूँ। और इसके इसे एकदम लो फ्लेम पे आपको पकाना है लगभग सात से आठ मिनट तक। बिल्कुल फ्लेम को आप लो करिएगा, तेल को जलाना बिल्कुल भी नहीं है। जैसे ही आ, ये कुछ इस तरीके से हो जाएगा, हल्का हल्का आ, बिल्कुल ड्राई सा हो जाएगा, तो आपको फ्लेम को बंद कर देना है। मैं घड़ी देख के सात से आठ मिनट तक ही पकाई थी। आप देख सकते हैं जो ऑयल का कलर है वो थोड़ा चेंज हो गया है, तो फ्लेम को आपको बंद कर देना है और देन एक शीशे के कंटेनर में आपको इसे स्ट्रेन कर लेना है। स्ट्रेन करके दोस्तों आप इसे अगर रेफ्रिजरेट करेंगे तो आप इसे तीन से चार महीने तक यूज कर सकते हैं। और जैसा कि अभी काफ़ी ज़्यादा गर्मी का मौसम है तो ये ऑयल ज़्यादा दिन नहीं चलता है।
एक महीने तक इसकी जो सेल्फ लाइफ है वो है, इससे ज़्यादा ये नहीं चलती है। अदरवाइज़ आप रेफ्रिजरेट करके इसे आराम से यूज कर सकते हैं और इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। जब भी आपको हेयर वॉश करना हो उससे दो घंटे पहले आप अपने पूरे बालों में अप्लाई कर लें, पूरे बालों की रूट्स में, जड़ों में, पूरे बालों की लेंथ तक अच्छे से अप्लाई करें, दो घंटे रखें, देन हेयर वॉश कर लें। अगर आपको बहुत ज़्यादा Hairfall हो रहा है तो आप रात को ही अपने पूरे बालों में अच्छे से मसाज कर लें और नेक्स्ट डे हेयर वॉश करें। और साथ ही आज मैं आप सबसे एक हेयर ग्रोथ शैम्पू शेयर कर रही हूँ। तो इसे बनाने के लिए आपको लेना है वन स्पून करी लीव्स पाउडर और साथ ही इसमें आप ऐड करिए जो भी आप शैम्पू यूज़ करते हैं और वन स्पून एलोवेरा जेल। इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेना है थोड़े से पानी डालकर और इसी से आपको अपने हेयर को वॉश करना है इसी शैम्पू से। दोस्तों अगर से ये दोनों ही चीज़ें आप यूज़ करेंगे तो आप देखेंगे एक हफ्ते में ही जो आपका Hairfall है वो बिल्कुल बंद हो जाएगा और बालों की जो ग्रोथ है होने लगेगी। बाल बिल्कुल शाइनी स्मूथ हो जाएंगे, बालों में फ्रिजनेस बिल्कुल भी नहीं रहेगी, ड्राई भी बाल आपके बिल्कुल भी नहीं रहेंगे, बालों में एक नेचुरली शाइन भी आएगी। तो दोस्तों आई होप, उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आपके लिए थोड़ी सी भी हेल्पफुल हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। और इस ऑयल और इस शैम्पू को हर कोई यूज कर सकता है, टेन इयर्स के ऊपर बॉयज़ हो या फिर गर्ल्स हो, इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।